बूर्णिंग टू आल आज आप क्लास फोर का फिर यह तीसरा क्लास है आप इसमें आज आप जानेंगे क्योंकि रिविजन चप्टर हमने दिल किया था इसमें इसमें आपका कुछ कोस्टन है जो मुझे समझाना है जैसे एक ट्वंटी सिक्स कर देखिए देर आर फोर पॉइंट सिंदा फिगर जैसे पॉइंट ए बी सी ओगेड़ा दिया हुआ है फिर है हो मेनी ट्रेंग ट्रेंगल कैन भी फॉर्म बाइज्वाइनिंग दा पॉइंट्स बाइलाइन सेग्मेंट तो दापॉइंट मस्ट बी एड तो ट्रेंगल कितना बड़ेगा है तो जिस तरह से यहां अबया हुआ है म darling इंए यहां दिया हुआ है पॉइंट भी यहां दिया हुआ है पॉइंट फॉइंट तो हम जदी इसको देख लीजिए आप तो कितना बन गया इसमें कितना टूटल आजाएगा ट्रेंगी तो चार आ जाएगा समझ में आ गया अब देखिए दूसरा कुछ से दूसरा है फान्टा टिफ्रेंज विट्मीन रफ इंगल अड़ कंपली मेंटरी एंगल अपांगल ऑफ एंगल मेजर 75 दिए आप अच्छी तुरह जानते हैं कि सप्ली मेंटरी एंगल 180 डिए होता है कम्ली मेंटरी एंगल कितन क्या होगा तो आप देखिए सब्लीमेंटरी एंगल जदी 180 डिडी होता है तो आप 180 डिग्री में 75 डिग्री को माइनस करने तो यह कितना आ जाएगा पांच जीरो एक 105 डिग्री जदी कंप्लीमेंटरी एंगल हमको यह निकाला है तो कंप्लीमेंटरी एंगल हम जानते हैं कि 90 डिग्री होता है इसमें 75 डिग्री को माइनस कर दीजिए और यह टोडल कितना आ जाएगा पांच एक अब कर रहा है कि इसका डिफ्रेंस निकाला है तो यहां हम लिख सकते हैं कि डिफ्रेंस बराबर 105 माइनस 15 एक्वाल टू जीरो कि नो यानि कितना आजाएगा 90 डिग्री समझना आगे आपको अब आगे देखिए जदी प्रोटेक्टर की सहता से हमको 100 डिग्री का एंगल खिछना है तो आप पिछले कछा में पर चुके हैं तो आपको साय दिक्कत नहीं होगा फिर भी हम थोड़ा सा बताते हैं कि हम एक लाइन सेग्मेंट ले लेंगे मिनिमम चार संटीमीटर या पार संटीमीटर का उसके यहां हम थोड़ा सा सिंबॉल दे देंगे सिंबॉल देने का मतलब है कि यहां हम प्रोटेक्टर को बैठाएंगे उसमें नाइंटी डिग्री का जो लाइन है वह इस पॉइंट को टच करें इसके बाद हम यहां से फिर 90 टिग्री से ज्यादा होगा तो सपोज की जिए कि यहां नाइंटी डिग्री एंडरेडड का वाला यहां से फिर हम स्केर के सारे इसको मिला देंगे तो यह कितना दिग्री हो जाएगा या लिख देंगे 100 डिग्री समझभा गया है उसी तरीके से आप जदी कहता है कि वाट इस दा पहले explain कर दीजिए तो बेटर रहेगा कि the side of a square are the same length सबसे पहला हो जाएगा फिर दिखेंगे the angles of a square are the same size and measure इसलिए square में कितना right angle बनेगा हो रही रहेगा तो इसका answer में हम लिखेंगे equal और opposite side भी जो है इसका parallel होता है और each angle कितना degree हो जाएगा 90 degree समझ में आगया चली अब हम आपको roman number में ले जाते हैं next chapter में कि दो तीन question समझाना जरूरी था इसलिए हमने दो तीन question को बिल किया है आगे देखिए रोमन नंबर में हम पहला क्लास जो हुआ था उसमें कुछ बताए थे फिर भी आप जान जाएए छोटा सा ट्रिक जिस तरह से आप one to ten लिखते है one two three four five six seven eight nine ten अब हम यहां से हम आपको एक सोट ट्रिक देते हैं जैसे 21 22 23 24 25 लिखेगे आप इससे बेटर है कि इसका को मन सी जानिये कि जैसे 20 30 हो गया अब हम फोटी लिखेंगे तो फोटी ऐसे लिखना है फिर होगा 50 फिर हो जाएगा 60 फिर होगा 70 फिर होगा है कि अब हम लिखेंगे 92 एक सी और हंड्रेट हो जाएगा सी अब इसमें मालिजे कि हमको कहेंगा 25 लिखने के लिए 20 का यह हो जाता है एक्स एक्स उसमें हम केवल भी को इंट करेंगे समझ में आगए तो दुस्री हो गया उसी पर दद से हम जिसे पॉट्षक हो हमको कहेंगा तो क्या लिखेंगे यह वो जाएगा टी हजार कर जितना होगा यह जाएगा एम यह कोमन चीन जदी आपके दिमाग में है तो आपक अब आगे बढ़ते हैं जैसे पहला कुस्ट्टन है कि यह आपका रोमन नुम्रियल्स है कि अगर कि अगर कुस्ट्टन जिस तरह से यह रोमन नोटेशन में का राय लिखने के लिए जैसे हम पहला ही ले लेते हैं लिखा हुआ है 10 20 30 40 50 60 70 50 90 और 100 इसको रोमन नंबर में लिखेंगे किस तरीके से लिखेंगे यहां लिख देंगे हम एक्स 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 फिर यहां हो जाएगा इक्स एल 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 एक्स एल एक्स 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 फिर हो जाएगा एक्स सी फिर हो जाएगा शी समय के उसी तरह से अब राम और के संगा मालीजें 50 तो इसी तरीके से लिखेंगे उसके बाद आप कर रहा है कि राइट इन्हीं हिंदू आर्भिक नोटेशन में लिखना है यानि की डिजिट में यानि जो डिजिट का यूज करते हैं यह हिंदू अर्भिक है जो यह नमबर आप देख रहे हैं यह रोमा नमबर है समझ मागया और और आखения आउए उसी तरीके से आगे है कि एस टि वी ऐ आई ऐए फिर आगे दिया हुआ है एल आएश, आई हैश आई एक श, कुस लगे करें कि इस फिर आगे एग ऐइट ग मूह है की तो ये हो जाएगा 38, ये हो जाएगा 97, ये हो जाएगा 79, ये हो जाएगा 40, ये हो जाएगा 15, और ये हो जाएगा 62, समझ मा आ गया है? उसी तरीके से, अब देखिए आगे बढ़ते हैं कि आगे है कि हमको फिलिन बीट मोर देल रेज देन एड इकोल टू यह डाला है पैसे डालेंगे तो सपोस कि यह हम कोई भी डिजिट ले लेंगे रोमन नमर लेंगे जैसे इनमर ले लिए ऐसे एक्स एल आई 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 की खाली स्पेस है एक्स सी में यह डिया होग लेकिसे में किमें और लेस के एकोल टू कुछ भी ऑगा इसके लिए सबसे पहले इसको डिजिट में देखेंगे कि कों कितना जाला जैसे यह दिया हुआ है इसका आगया 43 इसका आगया 93 तो 43 से 93 बढ़ा है तो इसमें हम क्या कर देंगे मोर्देन कर साइब समझा गया अब देखिए जदी दो संख्यां हो दोनों अलग अलग हो एक हिंदू आर्मिक में हो और रोमन नंबर हो तब क्या करेंगे कि जैसे कोई डिजिक ले लेंगे एक है एल एक है 100 कोई दिक्रत नहीं है एल मतलब होता है फिट्टी हंड्रेड तो आप जानते ही है तो यहां भी मोर्देन हो जाएगा कि समझा गया उसी तरीके से यह नीचे वाला जितना भी आपका रोमन नंबर में दिया हुआ है उसी तरीके से लिखेंगे आप जैसे एक बता देते हैं छे नंबर का छे नंबर में दिया हुआ है कि जैसे एक ले लेते हैं बहुत ही सिंपल एक्स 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 जिवाइड एक्स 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 क्या करेंगे सबसे परले हम इंदुर्पिक में लाएंगे तो यह 30 दिवाइड 30 इकोल्टू कितना होगा वन फिर इसको रोमन नंबर में ही लिखना ह सब्सक्राइब उसके बाद जैसे एक्स ऐसा आजाएगा एल इन्टू तू तो बराबर कितना तो यह मत्तब फिट्टी फिट्टी इन्टू टू इक्वर टू हंड्रेट तो हंड्रेट का जो है रोमन नंबर क्या होगा सी होगा है आपको समझ में आ गया आगे बढ़ीगे आगे है कि हमको एरेंज करना है एसेंडिंग ओडर में सेबन नंबर का देखिए ए नंबर कि जैसे दिया हुआ है एक सी एक सब्सक्राइब करेंगे क्या करेंगे कैसे हम इसको डारेक्ट लिक्स करते हैं तो आप सबसे पहले इसको एक हिंदू अर्भी में कर लीजिए सबसे बेटर होगा जैसे यह नबर हो गया फिर यह हो गया आपका 15 यह कितना आ गया 40 यह कितना आ गया 10 यह कितना आ गया 5 यह कितना आ गया 8 अब हम इसको मालेजे की किया एके और कर ना है मतलब होता है आरो ही क्रम सो तर्यारी चोटा से बड़ा वंडा से 15 से बड़ा 40 है लिख देंगे XL, 40 से बड़ा 90 है लिख देंगे XC और सबसे बड़ा C है लिख देंगे C और बीच में ये जो हम लिखे हैं ये तो आपको समझाने के लिए लिखेते इसको बिटा देंगे समझ में आगे है उसी तरह से अब वही क्रम descending order है तो बड़ा से छोटा कर लेंगे ये आपके लिए आसान हो जाएगा तो हमारे ख्याल से आपको समझ में आगे होगा अब है कि वीच नॉम्रियस इस करेक्ट इनिच ऑप दी फॉलोविंग पेर इसमें जो पेर दिया हुआ है इसको चुल लेना है तो जो सही होगा उसमें हम सही करेंगे जो गलत होगा उसको गलत कर देंगे समझ में आ गया तो इतना सब इतना काम आपको वेवस्तित रूप से करना है और रोमन नमबर को ठीक से समझना है कि रोमन नमबर को किस तरीके से लिखा जाए रोमन नमबर मे जबी कोस्टन रहेगा तो उसको रोमन नंबर में ही अंसर देना है यह हमेशा ख्याल रखेंगे गलती से अब हिंदुवार्बिक में नहीं लिखेंगे ओके अब होमबर्ग लिखिए आप होमबर्ग में आप लिखेंगे हेज़ डव्लूव में सबसे पहले रिविजन एक्सरसाइज का लिखेंगे अब रिविजन एक्सरसाइज में कि रिवीजन चेप्टर में आप लिखेंगे ट्वेंटी सीक्स टू थर्टी ट्वेंटी सीक्स टू थर्टी टू सॉल यह तो पहला हो गया दूसरा लेक्स चेप्टर में लेक्स चेप्टर में आपका आगया जैसे एक्सरसाइज टू इसमें आप कोस्टन नम्बर बॉन से लेकर कोस्टन नम्बर नाइन बना लेंगे इतना काम आप कर सकते हैं आप घर में हैं आपके पास प्रयाब की समय है आप इसको विधिवत बनाने से पहले आप मेरा विडियो को पहले ठीक से सुनिए समझ ये उसके बाद बनाईए कहीं कोई दिक्कत नहीं है फिर भी जदी कोई समस्या होगा कमेंट बॉक्स में लिखिए हम फिर से बताने का प्रयाज करेंगे थैंक्यू कर दो